इस चीज़ के डालने से सभी फूलों वाले पौधों में बहुत ज़्यादा फूल खिलते हैं। यदि इस चीज़ का प्रयोग फल वाले पौधे में करें या सब्जियों में करें तो बहुत ज़्यादा फल, फूल, सब्जियाँ हम अपने पौधों से हार्वेस्ट कर सकते हैं। आखिर ये सफ़ेद चीज़ है क्या, आज की वीडियो में हम कंप्लीट जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Agro tech gardening यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और तो दोस्तों, ये जो गुड़हल का पौधा आप देख रहे हैं, इसमें काफी फूल बने हुए हैं और बहुत ज्यादा इसमें कलियां हैं। अब बात करते हैं, यदि गुड़हल का पौधा फूल ना दे तो क्या करें। तो सबसे पहले हम इसकी केयर Tips जानेंगे। गुड़हल के पौधे में फूल कम क्यों आते हैं, कलियां क्यों नहीं बनती हैं। तो देखिए दोस्तों, गुड़हल का जो पौधा होता है ये सन लविंग प्लांट होता है, इसे धूप बहुत ज्यादा चाहिए। इसे यदि प्रॉपर धूप मिलती रही, लगभग तीन से चार घंटे की धूप भी मिल जाए तो पौधा हमारा आ, फूल देता रहता है। इसके अलावा ये हैवी फीडर भी होता है, इसे फर्टिलाइजर की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। यदि हम इसे फर्टिलाइजर टाइम टू टाइम दें तो बहुत ज़्यादा गुड़हल के पौधे में इस तरीके से कलियां और फूल खिलते रहेंगे। तो पौधे से फूल लेने के लिए सबसे पहला आपको काम ये करना है, जहाँ पे भी आपका जो गुड़हल का पौधा लगा हुआ है उस पौधे की अच्छे से आप एक से दो इंच गहरी आप गुड़ाई कर दीजिए। जो भी उसमें खरपतवार बना हुआ है उसे आप निकाल दीजिए और पौधे को पूरी तरह से साफ कर दीजिए। यहाँ पे देखिए, मैं इस खरपतवार को साफ कर रहा हूँ और साफ करने के बाद में हो सके तो पौधे की अच्छे से एक से दो इंच गहरी गुड़ाई कर दें। ये जिस पौधे की गुड़ाई जो मैंने दस दिन पहले की थी, तो मुझे ज़्यादा गुड़ाई करने की ज़रूरत नहीं है। आप पंद्रह दिन में एक बार आप आसानी से गुड़ाई कर सकते हैं, यानी कि महीने में दो बार पौधे की आप गुड़ाई कर दें, ये पौधे के लिए सही है। अब इसके अलावा जो पौधा हैवी फीडर होता है तो इसे देखिए हमको क्या करना है, इसके लिए फर्टिलाइजर की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। महीने में आप दो बार फर्टिलाइजर डालें तो बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। अब गुड़हल के लिए फर्टिलाइजर, ये जो चीज़ आप देख रहे हैं सफ़ेद चीज़, ये मैंने पोटेशियम नाइट्रेट लिया हुआ है। इसका इस्तेमाल हम अपने हर तरह की सब्जियों में, फल फूल में इस्तेमाल करते हैं। इस चीज़ से पौधे फूलों से भर जाते हैं, बहुत ज़्यादा कलियां बनती हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये मैंने लिया हुआ है। इस चीज़ का प्रयोग हम करेंगे और ये घुलनशील होता है, पानी में डालते ही घुल जाता है। पंद्रह दिन में आप इसे एक बार इस्तेमाल करेंगे, एक पौधे के लिए एक चम्मच। तो चलिए यहाँ पर हम इसे रख देते हैं और दूसरी चीज़ के बारे में जान लेते हैं। दूसरी चीज़ ये जो देख रहे हैं, ये मैंने सरसों खली पाउडर लिया हुआ है। ये दोनों ही चीज़ हमें लेनी है, तब जाके ये अच्छे से काम करेगा। ये फर्टिलाइजर, इसमें से ऑयल निकाल लिया जाता है, जो इसकी खली बचती है इसे हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इसका मैंने पाउडर फॉर्म में लिया है और इसे देखिए मैं पानी में डालूंगा। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम पानी लिया हुआ है, एक छोटा पौधा है गुड़हल का, इसलिए तो इसमें लगभग हम तीन से चार चम्मच के करीब हम यूज करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने डाल लिया सरसों खली पाउडर।
इसे डालने से पौधे में पौधा बहुत ज़्यादा ग्रोथ करता है और पौधा एकदम हेल्दी रहता है। और यहाँ पे जो पोटेशियम नाइट्रेट जो हमने लिया था वो भी मैंने अच्छे से इसमें घोल दिया है। अब इसे हम रख देते हैं और 24 घंटे के बाद इसे हम यूज करेंगे, क्योंकि जब तक ये पूरी तरीके से बन के तैयार हो जाएगा जो हमारा मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र है, और इसे हम आसानी से पौधों में यूज कर पाएंगे। 24 घंटे बाद का ये अपडेट मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं 24 घंटे हो चुके हैं। अब इसे हम अपने गुड़हल के पौधे में इस्तेमाल करेंगे। इससे सबसे पहले तो देखिए पौधे की यदि ग्रोथ नहीं हो रही है तो यहाँ पे जो पौधा देख रहे हैं इस तरीके से आपके पौधे की ग्रोथ होने लगेगी, बहुत ज़्यादा ब्रांचेस बनने लगेंगी और पौधे में बहुत ज़्यादा फूल और कलियां आपको पौधे पर देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों आप इस तरीके से अपने गुड़हल के पौधे से इस फर्टिलाइजर से फूल ले सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अवश्य पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को हमसे जुड़ने के लिए अवश्य सब्सक्राइब करें। Thank you.